हलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, वेलकम टो स्टडी निकेतन, स्टडी निकेतन में आप सभी का स्वागत है, आज है 18 मार्च 2019, दीन सोमबार, आज हम 11 मार्च से 17 मार्च के बीच बनी सारे important question डिसकस करेंगे, जो परिक्षाग दरिष्टिकों से बहुत उपयोगी होगी, और उससे related पूरा fact भी इस session में discuss करेंगे, तो आप पूरा वीडियो ध्यान से देखिए, इस वीडियो के अंत में मैं आपसे दो सवाल भी पूछूँगा, उसका answer आपको comment box में देना है, इस वीडियो का PDF आप description box या हमारे टेलिगराम गुरूप study निकेतन से download कर सकते हैं, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, सापताहिक 47 की ये आज की सात्मी कड़ी है, इससे पहले 6 कड़ी आ चुकी है, तो आप revision के दृष्टिकों से उससे देख सकते हैं, उसका भी लिंक आपको इसके description box में मिल जाएगे, विशह बस्तु, हरवार की तरह, राष्ट्रिय चलिए स्टार्ट करते हैं, नेशनल से, आज का पहला सवाल है, बीते दिनों IRDAI किसके साथ मिलकर संयूक्त कारेदल का गठन किया है, तो ये IRDA ने NHA के साथ मिलकर संयूक्त कारेदल का गठन किया है, अब NHA और IRDAI का पुरा नाम आप देखेंगे, ठीक है, IRDAI, कई दफा आप इसको IRDA इड़ा भी लिखा हुआ देखेंगे, इंसुरेंस रेगुलेटरी डेवलाप्मेंट ऑथरिटी ऑफ इंडिया, और NHA क्या है, नेशनल हेल्थ ऑथरिटी, एक्चुली ये दोनों मिलकर के, जो आईसमान भारत परधान मंदरी जन आरयोग योजना है, उसे कई दफा स्वास्थ विम्या योजना भी कहते हैं, को इंप्रूव करेंगे, दोनों मिलकर के इंप्रूव करेंगे, NHA का डेपटी सीओ, दिनेश अरोडा, इस जोएंट बर्किंग ग्रूप का, जो की संयुक्त कार्यदल है, इसके चेर परसन होंगे, ठीक है, ये राज है करनाटक, ये राज करनाटक है, करनाटक में एक जिला है, उत्तर करनाटक जिला, जहां पर ये सिर्शी सुपारी पाया जाता है, जिसको अभी हाल ही में जी आई टेग मिला है, आपको याद आ रहा होगा हमने पिछले सेसन में एक और जी आई टैग के बारे में बात किया था जो केरल के डुकी जीला में मिला था क्या आप बता सकते हैं किसे वहां के किस चीज को जी आई टैग मिला था उसका नाम आप कमेंट बॉक्स में लिखें चलिए चलते हैं अगले कोसन पे बिते दिनों कितने राज्यों ने इसीगरेट पर परतिबंद लगाया है तो ये बारह राज्यों ने इसीगरेट पर परतिबंद लगाया है अब उन में से कुछ परमुख हैं पंजाब, महराष्ट्रा, करनाटक, केरल, बिहार, उत्तर परदेश, जम्मू एंड कास्मीर, हिमाचल परदेश, तमिल नाडू, पुडुचेरी और जारखंड चलिए ENDAS, Electronic Nicotine Delivery System है, ये सेल से चलती है, ये ऐसी सिगरेट होती है, जो सेल से चलती है, चलते हैं अगले सवाल पर, बिते दिनों किस राज ने यूवा स्री अरपन योजना की सुरुआत की है, तो ये पस्चिम मंगाल, पस्चिम मंगाल सरकार ने यूवा स्री अरपन योजना की शुरुआत की है, अब ये यूवा स्री अरपन योजना है क्या, तो यूवा स्री अरपन योजना, पस्चिम मंगाल के C.M., ममतावनर जी ने राज में बिरोजगारी के समस्या पर काबू पाने के लिए, यूवा स्री अरपन, परकल्प या योजना की घोशना की है, इसके तहत जो टेक्निकल में ग्रेजियोशन करते हैं जैसे बी बीटेक या फिर डिप्लोमा आईटी आई के युवाओं को एक लाख रुपिया दिया जाएगा उध्मिता के लिए ठीक है और यह यह जना लागू होने के बाद 50,000 युवाओं को फायदा मिलेगा चलिए चलते हैं अगले सवाल पर बात आई है पस्चिम मंगाल तो पस्चिम मंगाल के सीम तो बता ही चुका हूं ममता बनार जी वहां के जो गवर्नर है राजजपाल है कैसरीनाथ त्रिपार्ठी है ठीक है चलिए अच्छा अभी पस्चिम मंगाल हाल ही में रामसर कन्वेंशन के तोर पे शुआ के रामसर साइट्स में वहां के एक नया जगह जो हुआ अे चैक्या नहां कि हम एसे और दर वन बेटलैंड को एर्ड कर लिया जाए तो 27 महा अभी लेटेस्ट है जो बने हैं ठीक है इस से पहले 26 थे चलिए चलते हैं अगले सवाल बीते दिनों कौन सी बैंक 6 ट्रिलियन के बाजार पुझी को पार करने वाले तीसरी भारतिये कंपनी बनी है मतलब 6 ट्रिलियन के बाजार पुझी में सिर्फ भारत के तीन कंपनियां है वो तीसरी अभी HDFC बैंक बनी है तीसरी बनी है HDFC बैंक तो HDFC बैंक तीसरी बनी है तो इसका मतलब इससे पहले दो और रहे होंगे तो वो दो कौन-कौन है वो दो है एक तो रिलाइंस है जो 8.54 ट्रिलियन के साथ टॉप पे है भारतिय कंपनी में और दूसरा TCS है टाटा का TCS है जो 7.51 ट्रिलियन के साथ दूसरे अस्थान पे है अब बात HDFC बैंक की आई है तो HDFC का पूरा नम क्या है Housing Development Finance Corporation इसके अस्थापना 1994 में हुई थी और Headquarter कहा है मुंबई में आदित्य पूरी इसके MD और CEO हैं आदित्य पूरी चलिए चलते हैं अगले सवाल पे बीते दिनों किस बैंक ने 70 वर्ष से अधिक बरिष्ट नागरिकों के लिए Door Step Banking सेवा शुरू की है तो ये State Bank of India State Bank of India ने 70 वर्ष से अधिक बरिष्ट नागरिकों के लिए Door Step Banking के सेवा शुरू की है इसमें कुछ चार्जे लिए जाएंगे और जो भुजूर्ग होते हैं उनके लिए उनको बैंक ना आना पड़े उनके मतलब Banking के सेवा जो है घर जाकर के दिया जाएगा ठीक है चलिए अब बात SBI के आई है तो SBI का स्थापना बहुत है एक जुलाई 1905 को हुआ था एक जुलाई 1905 को हेड़कॉर्टर मुंबई में है और चेर्मेन आप सबों को पता होगा रजनीश कुमार है रजनीश कुमार berat SBI के चेर्मेन है चलिए चलते हैं अगले सवाल बीते दिनों भारत ने किस राज्य में पाँचमी साइन्स सीटी का सिलानयास किया है तो पाँचमी इसका मतलब इससे पहले डिस्टिक में है वहां के जाजरा जीला है वहां पर किया गया है इसका सिलन्यास इसमें 134 कवर्ड रुपे की मंजूरी दी गई है चलिए चलते हैं अच्छा बात उत्राखंड के आई है तो उत्राखंड में वैली ओफ लार है और उत्राखंड से ही गंगा निकलती है गोमु अच्छा सांत घाटी है केरल में तो सिलकन वैली कहां पर है सिलकन घाटी बेंगलूरू करनाटक की राजधानी है चली चलते हैं अगले सवाल पे बिते दिनों भारा सरकार ने कैंसर के इलाज में काम आने वाले कितने गैर अनुसूचित दावाओं को अधिक्तम खुद्रा मुल में 87% कमी कर दी है तो ये 390 ऐसे दवाएं हैं जिनके खुद्रा मुल में 87% की कमी की गई है भारत सरकार द्वारा एक्चुली ये दवाएं काफी महंगी होती है तो भारत सरकार द्वारा इन दवाओं के मुल्ले में 87% की डिसकांट की गई है चली चलते हैं अगले सव लाज की हिल्थ केर परियोजणाओं के लिए 20Frank के साथ समझ वता किया है तो यह राज्य है आंधर पर देश आंधर के लिए बिसो वेंक से हेल्थ केर पर्यइणाओं के लिएbell सम्झा वता किया है अभी हाल ही में 20 से कुछ राज्यों के लिए भाराभ सरकार ने रिंड हो सम्झा वता किया है तो आप उन राज्यों का नाम यहां के जो राजजपाल है ESL नर्शिम्मा CM है एन चंदरबाबु नाइडू बिधान मंडल यहां का दूयू सदनिये है बिधान सवा में 175 सीटे और बिधान परिशद में 55 सीटे और यहां पर आज चुकि हम लोग बात कर रहे हैं रामसर साइट्स के तो इसमें आंधरपरदेश में भी यहां पर दो जीले होंगे आपको याद होगा यहां पर बॉर्डर बनती है आंधरपरदेश और तमिल नाडू के वहां पर पुलिकट जील है जो कि कुछ परसेंट यहां पर मतलब दो नदियां आती है एक क्रिष्णा उपर से गोदावरी इस दोनों के बीच में एक जील है कोलेरु जील वह भी रामसर कंवेंशन के रामसर कंवेंशन एक्षुली हुआ क्या था यह नमी युक्त भूमी को लेकर के इरान के इरान जो कंट्री है उसके एक सहर है रामसर वहां पर 1972 में एक कंवेंशन हुआ था उसी के अंतरगत यह सारे साइट्स आते हैं भारत में केवलादेव जो राजस्थान में है और चिलका जील जो कि उडिसा में है यह 1981 में पहली बार दोनों इस साइट्स में इस साइट्स के लिस्ट में आये थे चलिए चलते हैं अगले कोसन पर तो आंधर परदेश में पुलिकट जील तो नहीं है लेकिन कोलेरु जील इस रामसर साइट्स में आते हैं चलिए चलते हैं अगले सवाल पर बिते दिनों काड रहित cash निकालने के सुवधा कौन सी बैंक ने दी है तो card रहित cash निकालने के सुवधा SBI ने दी है अभी हमने SBI के बारे में चर्चा कर चुके है तो बढ़ते हैं SBI ने card रहित cash दिया है मतलब यहाँ पर आपको ATM के जरूत नहीं पड़ेगी और आप cash ले सकते हैं ठीक है चलिए अगले सवाल पर चलते है GI tag से संबंधित एक और सवाल आ गया बिदे दिनों GI tag पाने वाले अपरदित हल्दी का संबंध किस राज्य से है तो यह राज्य है तमिलनाडू तमिलनाडू में अपरदित हल्दी होती है और उसको GI tag मिला है देखिए अभी हमने एक GI tag सिर्सी सुपारी जो करनाटक में था उससे पहले जो केरल में था उसका नाम मैंने आपसे लिखने के लिए बोला है मिला है इससे पहले अलफानसो आम को मिल चुका है इससे पहले बिहार के लीची को मिल चुका है मतलब उडिसा में भी किसी चीज का मिला है तो क्या आप उडिसा वाले का नाम लिखेंगे तो अगर आपको पता है तो comment box में लिखेंगे ठीक है चलिए चलते हैं अगले सवाल पर अच्छा तमिल नाडू की बात आई है तो हम चाहते हैं कि रामसर कंवेंशन के जो 27 sites हैं वो आपको धीरे-धीरे याद हो जाए तो तमिल नाडू में भी इसका एक sites है तमिल नाडू में भी इसका एक site है point calimer sites जो तमिल नाडू में हैं 2002 से रामसर sites में add हुए हैं चलते हैं अगले सवाल पर बीते दिनों किस राज्ज ने कपड़ों के सबसे बड़े संग्रह के लिए गिनीज बल्ड बुक रिकॉर्ड में नाम दर्ज किया है तो ये राज्य है राजस्थान राजस्थान ने कपड़ों के संग्रह में गिनीज बल्ड बुक रिकॉर्ड में नाम डर्ज कराया है अब बात आई है राजस्थान के तो जड़ा map में देखेंगे राजस्थान कल्यान सिंग यहां के C.M. है कल्यान सिंग यहां के राजपल है असोग गहलो नव निर्वाचित मुखमंतरी बने है बिधान मंडल एक सदनी है 200 सीटे बिधान सभा में राज सभा में 10 सीटे और लोग सभा में 25 सीटे है ठीक है यहां उच नियाले राजस्थान उच नियाले है एक सवाल और बताईए इते दिनों किस राज ने OVC आरक्षन में 14 से बढ़ा कर 27 परतिसद किया है पहले वहां OVC का आरक्षन 14 परतिसद था अब उसे बढ़ा करके 27 परतिसद कर दिया है तो यह राज है मद्ध पर्देश मद्ध पर्देश में अभी नव निर्वाचित सीएम हैं कमल नासर्मा इन्होंने OVC आरक्षन में 14 से 27 परतिसद किया है चलते हैं अगले सवाल पे मद्ध पर्देश की राजधानी भोपाल है और मद्ध पर्देश की राजधानी भोपाल में एक जील है लेक है बड़ी तलाब बोलते हमां उसे वो भी रामसर साइट स्वाइट में है चलते हैं अगले सवाल पे बिदे दिनों में राष्टपती रामनात कोमिन ने कितने ब्यक्तियों को पदम पुरुसकार परदान कियें बहुत बहुत important question है ज़रा ध्यान से देखेंगे तो इन्होंने दो बार 11 तारीकों भी दिये थे और 11 के बाद फिर Saturday को मतलब 16 को इन्होंने कुल 112 लोगों को पदम पुरुसकार दिये हैं उसमें से 4 लोगों को मिला है पदम बिभुशन जो की सबसे बड़ा है पदम बिभुशन 14 को मिला है पदम भुशन और 94 94 को मिला है पदम स्री ठीक है तो चार को मिला है पदम भी भूशन 14 को पदम भूशन और 94 को पदम स्री चलिए उसमें से कुछ फेमस नाम है जिन्हें आप जानते हैं मनोज बाजपई अभिनेता हैं गौतम गंभीर किर्केटर हैं सुनिल शेतरी फुटबॉलर ठीक है चलिए चलते हैं अगले सवाल कि बीते दिनों किसे बारवी रोल मॉडल के रूप में चुना गया है दीपा करमाकर को धिंग एक्सप्रेस भी बोलते हैं एक्चलिए त्रिपूरा से आती हैं त्रिपूरा के रहने वाली है त्रिपूरा के अगरतला जो राजवानी है वहां से हैं ये वहां पर जो इनका इनके गाववाले धिंग एक्सप्रेस के नाम से ही बुलाते हैं ठीक है इन्हें गोल्डन गर्ल भी कहा जाता है चलिए चलते हैं अगले सवाल पर बिते दिनों एलाइसी के नए अध्यक्ष के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है तो एम आर कुमार को एलाइसी के न जाएंगे कि अस्वनी लुहानी किस के चेयर पर्षन हैं चलिए चलते हैं अगले सवाल पर बिते दिनों प्रवर्तन निदसाले के विशेश निदेशक किसे नियुक्त किया गया है प्रवर्तन निदसाले को एकोनॉमिक इनफॉर्समेंट में डारेक्टर ओफ एकोनॉमिक इनफॉर्समेंट एडी भी कहते हैं तो ये अनूप कुमार दूबे को एडी के विशेश निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है ठीक है फिर से अस्विनी लुहानी है आप यहां पर सौम्या स्वामिनाथन है क्या आप इनका नाम बताएंगे अभी मैंने एमार कुमार के बारें बताया एलाइसी के प्रमुख एमार कुमार को नुक्त किया गया है अस्विनी लोहानी के तुनाम आपको बताना ही है और स्वाम्या स्वामिनाथन के भी हाल ही में इनको नुक्ती हुई है कहीं पर आप उस तंस्थान का नाम बताएंगे चलते हैं अगले सवाल पे बीते दिनों क्रिसी बैग्यानिक क्रिसी बैग्यानिक भरती बोर्ड के अध्याक्ष के रूप में किसे नुक्त किया गया है आदित कुमार मिस्रा को क्रिसी बैग्यानिक भरती बोर्ड के अध्याक्ष के रूप में न्यूक्त किया गया है चलिए चलते हैं अगले सवाल पे राजीब कुमार एक option C यहाँ पर है राजीब कुमार राजीब कुमार क्या है तो आप इनका भी नाम इनके designation के साथ लिखेंगे चलिए चलते हैं अगले सवाल पे बिते दिनों बिजनेस लाइन चेंज मेकर आफ दा एयर पुरुषकार से किने सम्मानित किया गया है तो बिजनेस लाइन चेंज मेकर आफ दा एयर से सम्मानित किया गया है अरून जेटली को हमारे बित मंत्री अरून जेटली को सम्मानित किया गया है बिजनेस लाइन चेंज Maver of the year पुरुषकार से चलते हैं अगले सवाल पे विदे दिनों किसे यस्वन्त चौहान राष्ट्रिय पुरुषकार that 2018 से संभानृत किया है पुर्व भुरु कि चिसमे नमबर के RBI गौवर्नर है इन से पहले 24 में नमबर के थे उर्जित पटेल और 23 में नमबर के रहुराम जी राजन चलिए चलते हैं अगले सवाल पे बीते दिनो ITB में प्रथम पुरुषकार जीतने वाला देश कोन है अपना प्यारा देश भारत ITB में प्रथम पुरुषकार जीता है यह ITB होता क्या है International Tourismus Bourse ITB का पूरा नाम है जो जर्वनी के राजधानी बरलीन है वहाँ पर परेटन चेतर में दिया जाता है तो भारत के तरफ से जो परेटन सचीव हैं योगेंदर त्रिपार्थी देखिये कुछ सचीव बहुत important है तो कुछ सेक्रेटरी आपको याद रखना चाहिए जैसे विदेश सचीव अभी अभी जो पुलमावा अटेक के बाद विदेश सचीव या फिर आप बालाघाट अ डाएवरा प्राप्त किया गया यह प्रूसकार ठीक है रवनेक की रधानी बर्लीन में ठीक हो हां के जो एंजला मारेकेल हैं और वहां करेंसी epoxy यीरो धिक है वहां के चांसलर मारेन्ट हैं और वहां करेंसी येरो चलती है एक और एक很好 पद्वनावन गोपालन को मिला है रास्ट मंडल यूबा पुरुसकार ठीक है यह एक्शुली तमिलाडू के हैं और यह जो जो फूड फूड प्रोसेसिंग को ले करके इन यह कैमपेंच चलाते हैं एक एंजीयो चलाते हैं जिसमें भूखे लोगों को हंगर पिपल्स को यह पहुचाते हैं ठीक है चलिए चलते हैं अगले सवाल पे बिते दिनों पहला डीडी महिला किसान पुरुसकार किसने जीता है स्वातिस सिंगाडे यह महराष्ट की हैं स्वातिस सिंगाडे इन्होंने पहला डीडी महिला किसान पुरुसकार जीता है चलिए चलते हैं अगले सवाल पे बिते दिनों मुहम्मद सताय को किस देश के परधान मंतरी के रूप में नामित किया गया है तो यह फिलिस्तीन के मुख सौरी परधान मंतरी के रूप में इन्हें नामित किया गया है अप फिलिस्तीन आपको यादा रहा होगा इसराइल जो इसराइल है इसराइल के यहां पर येरुसलम है और ये बेस्ट बैंक बोलते हैं यहां पर फिलिस्टीन है और यहां पर इसराइल का राजधानी येरुसलम जो है येरुसलम में एक रामलला करके जगह है वो फिलिस्टीन की राजधानी है चलिए चलते हैं अगले सवाल पर अब महतोपू गया है तो 20 कीड्री दिवस मनाया गया 14 March को 14 March को मनाया गया 20 कीड्री दिवस अब यह 14 March को fix नहीं होते यह March के 2nd Thursday को मनाया जाता है March में 2nd Thursday को मनाया जाता है 20 कीड्री दिवस और इसका इस बार का theme भी याद रखेंगे आप Kidney health for everyone everywhere चलिए एक और important दिवस है बिस्व उपभोगता अधिकार दिवस कब मनाया गया तो 15 मार्च को बिस्व उपभोगता अधिकार दिवस मनाया गया है एक्चुली 1962 में जो USA के 35 में प्रसिडेंट थे उन्होंने उनका नाम था जॉन एफ केनेडी आपने नाम सुना होगा जॉन एफ केनेडी ने इसे बिस्व उपभोगता दिवस मनाने के लिए उन्होंने सबसे पहले USA में मनाया था फिर बाद में ये पूरे दुनिया में अंतर राश्ट्रिये अस्तर पे मनाये जाने लगए आपको बता दूं कि भारत में 24 दिसंबर को राश्ट्रिये उपहोगता दिवस मनाया जाता है 24 दिसंबर को चलिए चलते हैं अगले सवाल पर अंतर राश्ट्रिये अब अंतराष्टी ये करेंगे हम लोग बिते दिनों दुनिया का सबसे बड़ा हत्यार आया तक देश कौन बना है जिन्होंने भारत को पीछे छोड़ा है और वो कंट्री है साओधी अरविया साओधी अरविया अब हत्यार खरीदने में सबसे बड़ा देश बना है सबसे बड़ा देश बनकर उपरा है चलिए चलते हैं अब बात साओधी अरविया क्या आई है तो वहां क्या भी प्रिंस इंडिया के आतरा पे थे तो सौदी अरब की राजधानी रियाद है और वहां के जो प्रिंस आये थे वहां MBS मुहम्मद बिन सलमान वहां के प्रिंस है चलिए चलते हैं अगले सवाल पे किस देश ने भारत में छह परमानू उर्जा सन्यंत्र अस्थापना के लिए समझोता किया है तो यह कंट्री USA है USA डोनल्ड ट्रम्प जहांके प्रसिडेंट है USA ने भारत में छह परमानू उर्जा सन्यंत्र अस्थापना करने की समझोता किये हैं चलिए अभी जो बिदेश सचीब हमारे जो हैं विजय गोखले वो वहां गये थे और यह समझोता पर हस्ताक्चर किये हैं चलिए चलते हैं अगले सवाल पर बिते दिनों भारत ने किस देश के साथ नया वीजा समझोता लागू किया है तो मौल्डीव के साथ जो अपना भारत इधर है ऐसा मान लिजे सौथ इस्ट का मतलब भारत बनाया है तो यहां पर मौल्डीव है चोटे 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 टापू है मौल मौल्डिव के साथ नया बीजा समझा होता लागू किया है अब बात मौल्डिव क्या ही है तो मौल्डिव के राजधानी माले है और वहां अभी नव निर्वाचित प्रसीडेंट बने हैं वहां के मुहम्मद सोहिल चलते हैं अगले सवाल पर बिते दिनों मरसर सुचकांक में रहने योग सबसे उपयूक्त सहर कौन से हैं किसे घोशित किया गया है तो मरसर सुचकांक में ये बियाना को सबसे बेस्ट ये पिछले 10 बार से लागातार टॉप पे बने हुए हैं सबसे मतलब सुरक्षित सहर सबसे उपयूक्त सहर रहने लाइक बियाना है बियाना ऑस्टरिया की राधानी है सेकेंड नमबर पे जीवरी काता है सेकेंड नमबर पे जीवरी काता है थर्ड नमबर पे यह दोनो हैं aux markland और Munich दोनों ठीक है चलिए चलते हैं अगले सवाल पे बिते दिनों किस देश की Special Operation Forces ने भारत के NSG के साथ समझोता किया है NSG का पूरा नाम National Secretary Guard तो USA के Special Operation Forces ने NSG के साथ समझोता किया है ये इनको टेंड करेंगे ठीक है चलिए चलते हैं अगले सवाल पे बिते दिनों बुनियादी धाचे के पुनर निर्वान के लिए भारत ने किस देश के साथ समझोता किया है तो ये हमारे पड़ोसी देश नेपाल है नेपाल की राजधानी काटमांडू नेपाल के पीएम ओपी कोली और नेपाल के राष्टपती हैं विद्या देवी वहंडारी चलिए चलते हैं अगले सवाल पे बिते दिनों Global Environment Outlook Report 2019 किस ने जारी किया है तो ये जारी करने वाले UN है संजुक्त राष्ट UN, United Nation है ठीक है अब बात UN की आई है तो UN के किस संस्थाने Global Environment Outlook Report जारी किया है तो आपको याद होगा UNEP United Nation Environmental Program जिसका अस्थापना हुआ था Kenya के राजधानी नौरावी में नौरावी में 5 जुन 1972 को नौरावी में UNEP के अस्थापना हुआ था तो यही जारी करते है Global Environment Outlook Report देखे UNEP को UNDP से बिलकुल कन्फ्यूज मत किजिएगा UNDP Development Program है और इसका Headquarter कहां है New Work में इसका Headquarter है New Work में जबकि इसका Headquarter में बता रहा हूँ आपको Kenya के राजधानी नौरावी में चलिए चलते हैं अगले सवाल पे बीते दिनों Hotspot में सबसे ज़्यादा प्रभावित प्रजातियों की संख्या के मामले में कौन से देश सिर्स पे रहा है अब ये देश है Malaysia है तो हट-स्पोट में सबसे ज्यादा प्रभावित प्रजातियों की संख्या के मामले में मलेशिया टॉप पे रहा है तो अपना देश कौन से अस्थान पर रहा है तो अपना देश रहा है सोल में स्थान पे 16th प्लेस छले चलते हैं अगले सवाग पर ग्यान विग्यान, Science and Tech, बिते दिनों DRDO ने पिनाका गाइडेड वेपेंस सिस्टम का सफलता पुरुवग परिक्षन कहां से किया है, तो ये पोखरन, राजस्थान के पोखरन से किया है, DRDO ने पिनाका गाइडेड वेपेंस सिस्टम का सफलता पुरुवग परिक्षन, कई दफ़ा बताया हूं इस बार आप बताएंगे वहां के आप लोग लिख चुके हैं कई दफ़ा जी सतीस रेड़ी हैं जो चेर्मेन हैं डियाडियो के अच्छा डियाडियो अच्छा डियाडियो अब मिनिस्ट्री ओफ defense के अंतरगत आता है तो आप कह सकते हैं कि ministry of defense निर्मला सिता रमन जो है इसके प्रमुख है ठीक है बात निर्मला सिता रमन के आया है तो इनसे पहले जो defense minister थे मनोहर पारिकर जो भुद पूर्व गोवा के cm भी रहे हैं उनकी कल ही death हुई है तो उनके आत्मा को सांती मिले, ऐसा हम लोग प्रात्ना करेंगे, चलिए, चलते हैं अगले सवाल पे, बिते दिनों, चौथा IOT Internet of Things, भारतिय सम्मेलन कहां आयोजित करने की घोसना की गई है, तो ये Silicon City, Silicon City के नाम से भी जाना जाता है, बेंगलूरू में IOT Internet of Things, भारतिय सम्मेलन का आयोजित किया जाएगा, ठीक है, चलिए, चलते हैं अगले सवाल पे, बिते दिनों, किस IOT के छात्रों ने नकली नोट का पता लगाने वाले स्मार्ट फोन का कोड डेवलप किया है, जिससे आप मोबाइल में एक एप बनाए हैं, उनसे आप फोटो कीची अपना नोट क और उस पे आप चेक कर सकते हैं कि ये नोट असली है या नकली, तो IOT खड़कपूर, ये IOT खड़कपूर के स्टुडेंट ने ऐसा स्मार्ट एप, स्मार्ट फोन एप का कोड डेवलप किया है, IOT खड़कपूर, बात IOT क्या ही है, तो मनोहर पारिकर जी भी, IOT बॉंबे स से पास आउट हुए है, और पहले IOT है, भारतिये राजनेतिंग में, वो पहले IOT है, जो CM बने है, चलिए चलते हैं, अगले सवाल पर, अब खेल जगत, स्पोर्ट डेस्क, फिप्थ सैफ बोमेन चैंपियंसीप, कहां आयोजित किया जा रहा है, ये नेपाल में आयोजित क अधिया जा रहा है, छीक है, इसके समापन पर हम लोग, फिर से इसके बारे में चरचा करेंगे, अगले साप्ताहिक संतालिस के अगले कड़ी में, ठीक है, चलिए चलते हैं, अगले सवाल पर, नेपाल के बारे में, हम लोग, डिस्कस कर चुके हैं, भीते दिनों सय्यद किसने जीती है तो ये मुंबई को हरा करके करनाटक ने करनाटक ने मुंबई को हरा करके सियद मुस्ताक अलिट जीती है नेक्स कोशन है बिसेष उलंपिक बिस्व खेल दोहजारुनिस का आयोजन कहा किया जा रहा है ये UAE संजुक राज अमीरात में UAE जिसकी राजधानी यहां पर एक बहुत ही खुबसुरा सहर दुबाई है जो अच्छा UAE के बारे में एक और विशेश्ची बताता हूं मैं आपको यहां करीब 28% 28% लोग भारतिये रहते हैं और यहां के बहुत ही हाई है और यह बहुत ही हाई है और यह बताता है कि वह कितना संपन्य देश है है ठीक है चलिए वहां के जो प्रसिडेंट है खलीफा बिन जयाद अल और मुहम्मद बिन रसीद वहां के प्रसिडेंट है चलिए चलते हैं अगले सवाल पर बिते दिनों IPL 2019 से पहले दिल्ली कैपिटल ने किसे टीम के सलहकार के तौर पे न्यूक्ट किया है तो यह भूत पूर भारतिये टीम के कप्तान सौरफ गंगुली सौरफ गंगुली को कैपिटल दिल्ली कैपिटल पहले इसका नाम दिल्ली डेर डेविस था दिल्ली डेर डेविस था डीडी लिखा जाता था अब यह दिल्ली कैपिटल हो गया डीसी हो गया है दिल्ली कैपिटल इनका नाम बदल के रख दिया गया है यह कौन सा सेशन है य इसका IPL का, 2008 से सुरू हुआ था IPL, चलिए, क्या बता सकते हैं कि गिरामा सेसन जो लास्ट एर हुआ था, वो किस ने जीता, चलिए, चलते हैं अगले सवाल पे, बिते दिनों किसने एक दिवस्य किर्केट में सबसे तेज 8000 रन बनाने वाले तीसरे खिलाडी वने हैं, तीसर खिलाडी हैं, बिराट कोहली, जिन्होंने करीब 175 इनिंग्स में बनाये हैं, एवी डिविलियर दूसरे प्लेयर हैं, जो 182 इनिंग्स में बनाये हैं, और रोही सर्मा ने संजुक्त रूप से 200 इनिंग में, 200 पारी में इन्होंने 8000 रन का आकड़ा छुआ है, तो ये मैंने सवाल है, 2020 में आयोजित होने वाला सात्मा अंडर 17 महिला फुटबोल 20 वकप की मेजवानी कौन सा देश करेगा, बहुत इन्पॉट्ने टोसन है, ये अपना देश भारत, अपना प्यारा देश भारत अंडर 17 महिला फुटबॉल 20 वकप की मेजवानी करेगा, अच्छा आप होगा अंडर सेवेंटीन फुटबॉल मेंस फुटबॉल का भी मेजवानी भारत नहीं किया था पिछले साल तो क्या बताएंगे कि उस बिस्व कप में बिजेता कंट्री कौन रहा था बीनर कौन रहा था ठीक है यह 2020 में और आयोजित होगा ठीक है अच्छा यहां पर कुछ औ सेनेगल क्या सेनेगल आपको याद हो रहा होगा जो अफिरकन कंटिनेंट है तो यहां पर सेनेगल है सेनेगल है हमने लास्ट वीडियो में बात किया था अफिरका में तंजानिया और तंजानिया यहां पर था यहां पर तंजानिया था और यहां पर क्या था नाइजिरिया जो की फिरका के सबसे बड़े लोग तांतरिक देश कह सकते हैं आप वहां ठीक है वहां करीब 50,000 इंडियन भी रहते हैं और वो बहुत ही संपन देश है क्रिसी के मामले में भी और पेट्रोलियम के मामले में भी तो बात सेनेगल क्या रहते हैं तो सेनेगल यहां पर है में भारत में होगा 2020 में अंडर 17 महिला फूटवाल बीस वकप चलिए चलते हैं आगले सवाल पे बिते दिनों फिल्लेंड बॉक्सिंग टूनामेंट में कविंदर सिंग विस्ट ने कौन सा पदक जीता है अफकोर्स उन्होंने गोल्ड मेडल जीता गोल्ड मेडल पे काबि संपर नॉर्बेज, स्वीडन और फिल्लेंड ठीक है तीन कंट्री से में हैं एक दो और यहां पर तो यह है फिल्लेंड है और फिल्लेंड के राजधानी कहा है एंस लिंकी चलिए चलते हैं अगले सवाल पर अब मिस्लेनियस के कुछ सवाल करेंगे बीते दिनों किस कंपनी ने भारत में एक मिलियन एक मिलियन चात्रों को परश्रिक्षित करने की घोसना की है तो यह IBM एक मिलियन भारतिय स्टुडेंट को परश्रिक्षित ट्रेंडिंग देने की बात की है घोसना की है ठीक है अब बात IBM क्या है तो IBM का पूरा नाम क्या होता है इंटरनेशनल बिजनेस मसीन इंटरनेशनल बिजनेस मसीन अच्छा इसका हेड़कॉर्टर कहा है निवर्क में और यह इसका स्थापना कब हो जी थी यह 1911 में हुआ था इसका स्थापना 1911 में हुआ चलिए अगले सवाल पर देखेंगे 46 नमर कोस्टन बिस्विक के सबसे बड़े सोने के भंडारों में से भारत कौन से अस्थान पर है तो भारत का अस्थान 11 है भारत का अस्थान 11 है ठीक है तो टॉप पे को है तो टॉप पे USA USA के पास सोनय का सबसे बड़ा भंडार है चलिए चलते हैं अगले सवाल पे और आज के 1747 के सात्मी कड़ी की सबसे आखरी सवाल भी बिते दिनों बांध पुनरवास और सुधार परियोजना के तहट भारत के 220 बांधों के लिए बिसो बैंक ने कितनी सहायता रासी देने की घोसना की है तो बिसो बैंक ने 137 मिलियन डॉलर सहायता रासी देगी 137 मिलियन डॉलर ठीक है चलिए तो आज का सेशन हुआ समाप्त अब मांचित्र की बात आई है तो हमने जैसा बताया था आपको कि हम करेंगे दक्षिन भारत के कुछ राज्यों को ठीक है दक्षिन भारत के कुछ राज्यों को करेंगे तो चलिए एक मैप बना लेते हैं ओवर्विव यहां पर देखेंगे आप की केरल है केरल दिख राओगा आपको ऐसे नीचे यहां केरल और पीछे से ऐसे आप यह तमिलाडू है यह तमिलाडू टी एन यह केरल ठीक है केरल के उपर करनाटका यहां तक करनाटका आती है देखें मैं इस बॉंडी लैन की बात कर रहा हूं ठी हुआ है तो गोवा करनाटक केेरल ग्por नाटक केरल इथर देखें कि तमील आडू और मैंने भी अभी अभी जब पिधाया था विडियो पिर उपर हो जाते हैं यह आंधर पर देश आंधर पर देश एपर तो जहां तमील नाडू और आंदर परदेश boundary बनाता है वहाँ पर एक जील है अभी मैंने बताया पुलिकट जील जिसपे स्री हरी कोटा है ठीक है पुलिकट जील के अंदर ही स्री हरी कोटा है अच्छा उसके उपर यहाँ पर है कोलेरु जील है जिसके बारे मैंने अभी बताए था वीडियो में ठीक है तो आज हमने ये 5-6 देखे गोवा अच्छा गोवा के ऊपर गोवा है जो महलास्ट्रा के अंदर इंबडेड है जैसे सेनेगल के अंदर एक कंट्री है क्या आप बताएंगे सेनेगल के बिल्कुल बीचों बीच में ह आप बताएंगे कमेंट कीजिए उसका नाम सार्च करके गोवा के बाद आपने करनाटक देखा करनाटक के बाद के बाद के बाद के बाद के बाद तमिलाडू तमिलाडू के बाद आन्दर प्रदेश ठीक है अब अगले जो मानचीतर होगा उसमें हम पूरे भारतिये रह गये हैं तो अगले वीडियो में अगले 1747 में हम कंप्लीट कर देंगे चलते हैं अब आंसर फोर्थ जो फिप्थ होना चाहिए था फिप्थ का जो कोशन किये थे उसका आंसर आपको देदें बिटे दिनों किस राज नहीं ये फिप्थ नहीं सिक्स्त सॉरी ये सिक्स्त हो हुआ था बिटे दिनों किस राज ने मीठी करांती योजना की सुरुआत की है तो इसका सही आंसर है जारखंड बहुत सही आप सबों ने सही आंसर दिया है बहुत सारे नाम है मैं अगले वार से उन नामों का लिस्ट भी बना दूंगा जो कमेंट किये हैं सेकंड कोशन था Q-R-S-A-M मिसाइल का सफलता परिक्षन कहां से किया गया है तो चांदीपूर से किया गया और चांदीपूर कहां पर है जी चांदीपूर है उडिसा में चलिए Q-For-The-Day में आज के दो सवाल है बिते दिनों सुधार एजेंडा लागू करने में कौन सा बैंक सबसे आगे रहा है और दुसरा है बिते दिनों किस राज सरकार ने राइस नौलेज बैंक की सुरुवात की है तो ये आप इनके आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दे और जितना आप डिस्क्राइब कर सकते हैं बिल्कुल कीजिए डिस्क्राइब करने से आप चीजों को याद रख पाते हैं आप उसे इसली नहीं भूलते हैं चलिए फिर अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग तब तक के लिए नमस्कार